आज की वीडियो में हम आपको ascotor LS junior syrup के बारे में जानकारी देंगे, जो कि छोटे बच्चों के लिए होता है। तो इस वीडियो में जानेंगे कि इस syrup का इस्तेमाल किन किन समस्याओं में किया जाता है, इसको कैसे इस्तेमाल करना है, इसके डोज के बारे में, इसकी मार्केट प्राइस कितनी है, इसके कंटेंट, साइड इफ़ेक्ट, इन सब के बारे में पूरी जानकारी देंगे। तो वीडियो को पूरी देखें ताकि आपको ascotor LS junior syrup के बारे में पूरी तरह से जानकारी मिल सके। तो आइए जान लेते हैं इसके मार्केट प्राइस के बारे में। तो इसकी मार्केट प्राइस बयासी रुपये है और ये साठ एम एल की पैकिंग में आता है। और इसके कंपनी की बात करें तो इसको एल्डर लैब लिमिटेड कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। तो आइए जान लेते हैं इसके कंटेंट के बारे में। तो इसमें levosalbutamol और ambroxol हाइड्रोक्लोराइड, इसके अलावा गुआइफेंसिन होता है। तो इसके प्रत्येक फाइव एम एल में levosalbutamol सल्फेट जो कि पॉइंट फाइव एम जी में होता है, ambroxol हाइड्रोक्लोराइड जो कि पंद्रह एम जी में होता है और गुआइफेंसिन जो कि पचास एम जी में होता है। तो आइए जान लेते हैं ascotor L S junior syrup के यूजेज के बारे में, इसका इस्तेमाल किन किन समस्याओं में किया जाता है। तो इस syrup का इस्तेमाल बलगम वाली खांसी को ठीक करने के लिए और कुछ एलर्जिक प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए किया जाता है। सीने में बलगम जमा हुआ हो, सांस लेने में कठिनाई हो रही हो, सर्दी जुकाम की समस्या हो, तो इन सबको ठीक करने के लिए इस syrup का इस्तेमाल किया जाता है। यह जमे हुए बलगम को पतला करके बाहर निकाल देता है, जिससे कि खांसी से आराम मिलता है। इसमें जो levosalbutamol सल्फेट है, यह एक ब्रोंकोडायलेटर है। यह सांस नली और मांसपेशियों को आराम पहुंचाता है, जिससे कि सांस लेना आसान बन जाता है। ambroxol हाइड्रोक्लोराइड यह एक म्यूकोलाइटिक एजेंट है। यह बलगम को पतला करने का काम करता है, जिससे खांसी से आराम मिलता है। और गुआइफेंसिन यह एक एक्सपेक्टोरेंट है, यह बलगम को बाहर निकालने का काम करता है। तो इस तरह से यह syrup काम करता है और खांसी से आराम मिल जाता है। तो आइए जान लेते हैं ascotor L S junior syrup को कितनी मात्रा में इस्तेमाल करना चाहिए, इसके डोज के बारे में। तो यह एक जूनियर syrup है, यह बच्चों के लिए होता है जो कि एक साल से दस साल के बीच में होते हैं। तो इसका जो डोज होता है एज और वेट के हिसाब से अलग अलग होता है। इसके अगर नॉर्मल डोज की बात किया जाए तो अगर बच्चा एक साल से लेकर दो साल के बीच में है तो उसको ढाई एम एल सुबह शाम दे सकते हैं और दो साल से पाँच साल के बच्चों को पाँच एम एल सुबह शाम दे सकते हैं और पाँच साल से दस साल के बच्चों को पाँच से दस एम एल सुबह शाम दे सकते हैं। तो इस syrup को लेने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श ज़रूर ले लेना चाहिए, तभी इसका इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि डोज जो है एज और वेट के हिसाब से अलग अलग होता है। और आइए जान लेते हैं ascotor L S junior syrup के साइड इफ़ेक्ट के बारे में, इसके क्या क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। तो इस syrup के साइड इफ़ेक्ट जैसे कि जी मचलाना, उल्टी होना, इसके अलावा चक्कर आना, दस्त होना, अपच की समस्या हो सकती है, आलस आना और हाथों पैरों में कंपन होना, इसके अलावा धड़कन बढ़ना और कुछ एलर्जिक प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो ये सब इसके साइड इफ़ेक्ट हैं जो कि किसी किसी को हो सकते हैं, सभी को नहीं होते हैं। तो ये थी हमारी आज की जानकारी ascotor L S junior syrup के बारे में। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें।